Hello everyone, this is Mayank Mahajan. Welcome to my channel. If you find my videos useful, so please like, subscribe and share my videos. अगर आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। Now forward to next unit, fifth, understanding elementary shapes. So chapter के नाम से पता चल रहा है हमारे पास कि हम क्या करेंगे इस चैप्टर में। बेसिक जो शेप्स हमारे पास है, ट्रायंगल, रेक्टेंगल, क्वाड्रिलेटरल्स, वो सभी के बारे में हम क्या करेंगे इसमें पता करेंगे, इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, हम यहाँ पे क्या करेंगे, सभी एक्सरसाइज की इंट्रोडक्शन साथ में कर लिया करेंगे, देन उसके क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, इस 5.1 की इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। सबके पास सबसे पहले क्या बात की गई है हमारे पास, लाइन सेगमेंट की। सो लाइन सेगमेंट हमारे पास क्या होता है, a line segment is a fixed portion of a line. ठीक है ना, मतलब क्या हुआ, किसी लाइन की अगर दोनों एंड हमारे पास फिक्स हो जाते हैं उसको क्या बोला जाता है, लाइन सेगमेंट। ठीक है, किसी लाइन के अगर दोनों एंड फिक्स हो जाते हैं तो वो हमारे पास क्या होती है, लाइन सेगमेंट होती है। तो आपके पास यहाँ पर क्या करा गया है, आपको मेथड्स बताए गए हैं कि कौन-कौन से मेथड से हम क्या कर सकते हैं, लाइन सेगमेंट को मेजर कर सकते हैं। सो फर्स्ट मेथड आपके पास क्या दिया गया है यहाँ पर, कंपैरिजन बाय ऑब्जर्वेशन। तो कंपैरिजन बाय ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या हुआ, आपके पास यहाँ पर देखो दो लाइन सेगमेंट दी हुई है, तो आपने क्या करना है, बाय लुकिंग। ऑब्जर्वेशन का मतलब कि आपने सिर्फ देख के बताना है। तो पहला मेथड है कि हम देख के बता सकते हैं कि क्या लाइन सेगमेंट वहाँ पास कौन सी लाइन लाइन सेगमेंट हमारे पास लॉन्गर है। तो यहाँ से पता चल रहा है कि A B line segment C D line segment से क्या है हमारे पास लॉन्गर है। तो फर्स्ट मेथड क्या हो गया, कंपैरिजन बाय ऑब्जर्वेशन। तो हम देख के क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। देन नेक्स्ट आपके पास आता है comparison using ruler and divider. ठीक है ना, देख के तो हम कर सकते हैं कि हमने देख लिया हमारे पास, अगर हमारे पास मान लो कि कोई ऐसी लाइन आपके पास आ जाती है कि इसमें देखो ये लाइन आपके पास है और ये लाइन आपके पास है, सॉरी लाइन सेगमेंट आपके पास है ये दो, और आपको बोला गया है कि बताओ कि ये दो लाइन सेगमेंट हमारे पास क्या है, कौन सी लाइन सेगमेंट हमारे पास लॉन्गर है। तो इनको देखने से हमारे पास इस टाइम क्या लग रहा है, हमें लग रहा है कि दोनों लाइन सेगमेंट हमारे पास क्या है, अप्रॉक्सीमेटली सेम लग रही है बाय अगर हम ऑब्जर्विंग करें जो फर्स्ट मेथड हमने देखा। लेकिन क्या होता है हमारे पास, अगर आप इसको मेजर करते हैं स्केल से तो कई बार क्या होता है, मान लो ये 4 सेंटीमीटर हो गई और ये 4.1 सेंटीमीटर हो गई, तो मतलब हम क्या करते हैं बाय ऑब्जर्विंग, बाय देख के हमारे पास व्यूइंग से हमारे पास डायरेक्टली हम पता नहीं कर सकते हैं कि हमारे पास क्या होता है कि लाइन सेगमेंट कौन सी लॉन्गर है, क्योंकि कई बार इसमें क्या रह जाता है हमारे पास एरर रह जाता है। तो इसके लिए हमारे पास नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं हम, या तो हम यूज़ करते हैं रूलर और या तो यूज़ करते हैं डिवाइडर। सो रूलर आपने देखा है हमारे पास जो स्केल आप इसको बोलते हैं, तो हम क्या करते हैं रूलर से हम लाइन सेगमेंट को मेजर कर लेते हैं, जिससे हमारे पास क्या होता है प्रॉपरली हम देख सकते हैं कि कितनी लाइन सेगमेंट हमारे पास है। हम क्या करेंगे, स्केल को लाइन के ऊपर रख के उसको क्या कर लेते हैं, मेजर कर लेते हैं।
अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट आपके पास डिवाइडर है, सो डिवाइडर भी आपने देखा हुआ है, तो रूलर भी यूज़ कर सकते हैं, डिवाइडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास अगर आपको बोले कि मोस्ट प्रिसीजन हमारे पास किससे मिलेगा, मतलब मोस्ट एक्यूरेट रिजल्ट किससे मिलेगा, तो वो क्या होगा, डिवाइडर। बिकॉज स्केल का लेंथ हमारे पास देखो कितनी हमारे पास थोड़ी थिक होती है, जिसकी वजह से हमारे पास कई बार क्या होता है मेजरमेंट करने में थोड़ी सी आपके पास क्या हो सकता है एरर आ सकता है। लेकिन डिवाइडर की हमारे पास अगर आप देखेंगे नोब हमारे पास बिल्कुल बिल्कुल पतली होती है, जिससे हमारे पास क्या होता है कि हम कोई भी मेजरमेंट हम करेंगे तो उससे क्या हो जाता है हमारे पास एक्यूरेट मेजरमेंट आती है। तो ये हमारे पास मेथड है जिससे हम क्या कर सकते हैं, लाइन सेगमेंट को मेजर कर सकते हैं। सो इसके क्वेश्चन देखते हैं। So exercise 5.1 question number first, what is the disadvantage in comparing line segments by mere observation. So इस एक्सरसाइज में आपके पास सारे ही क्वेश्चन कैसे हैं, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन हैं। तो आपको क्या बोला गया है कि क्या डिसएडवांटेज है comparing line segment by mere observation, कि अगर हम क्या करते हैं ऑब्जर्वेशन देख के ही अगर देखते हैं तो उससे क्या डिसएडवांटेज है। किसी लाइन सेगमेंट को अगर हम देख के बता रहे हैं कि वो लॉन्गर है कि हमारे पास शॉर्टर है, तो उसका क्या डिसएडवांटेज हो सकता है। तो इसका आंसर देखो, तो मैंने आंसर में क्या लिखा, there may be chance of error due to improper viewing, कि अगर हम ध्यान से नहीं देखेंगे तो उसमें एरर के चांस हो सकते हैं। एरर का मतलब गलती के चांस हो सकते हैं कि हम क्या हो सकता है कई बार हम ज़्यादा भी बोल सकते हैं किसी को, कई बार कम भी बोल सकते हैं। तो इसलिए बाय व्यूइंग हमारे पास डायरेक्टली हमें पता नहीं चलता है कि लाइन सेगमेंट हमारे पास कितनी सेंटीमीटर की है या कितनी लॉन्गर है। नेक्स्ट हमारे पास है second question, why is it easier to use a divider than a ruler while measuring the length of a line segment. So आपको बोला गया है कि डिवाइडर रूलर से क्यों ज़्यादा अच्छा है लाइन सेगमेंट को मेजर करने के लिए। तो मैंने आपको रीज़न बताया कि जो रूलर होता है वो थोड़ा सा थिक होता है, जिसकी वजह से कई बार मेजरमेंट एरर हो सकते हैं, लेकिन डिवाइडर की नोब क्योंकि हमारे पास क्या होती है थिन होती है, जिसकी वजह से हमारे पास क्या होता है प्रॉपर मेजरमेंट हम ले सकते हैं। तो इसका आंसर देखो, सो आंसर में मैंने क्या लिखा, it is better to use a divider than a ruler because thickness of the ruler may cause difficulties in reading of length. तो मैंने क्या बोला कि डिवाइडर क्यों बेटर है, क्योंकि जो रूलर की थिकनेस हमारे पास है वो क्या करता है कई बार डिफ़िकल्टीज क्या कर लेता है रीडिंग के लिए, लेंथ के लिए, लेंथ की रीडिंग के लिए क्या कर लेता है डिफ़िकल्टीज कॉज कर लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है कई बार रूलर जो हमारे पास एरर भी दे सकता है। तो इसलिए डिवाइडर हमारे पास क्या है मच बेटर ऑप्शन है। तो ये हमारे पास सेकंड क्वेश्चन था।
Next question is question number third. Draw any line segment, say AB segment. Take any point C lying in between A and B. Measure the length of AB, BC and AC. Is AB equal to AC plus CB? So आपको क्या बोला गया यहाँ पर कि आपने एक लाइन सेगमेंट AB draw करनी है अपनी मर्जी से, देन कोई पॉइंट सी आपने क्या करना है ए एंड बी के बीच में आपने लेना है। उसके बाद क्या करना है, आपने मेजर करनी है सभी की लेंथ, ए बी की भी, बी सी की भी और ए सी बी की भी। फिर बताना है कि क्या ए बी की जो वैल्यू है वो ए सी प्लस सी बी के इक्वल है या नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर देखो। सबसे पहले आपको बोला गया है कि आपने एक ए बी लाइन को ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर हम एक ए बी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ए बी लाइन ले ली जिसको मैंने फोर सेंटीमीटर ले लिया। तो हम क्या करते हैं, कभी भी आप लाइन लेते हैं तो आप हमेशा ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं फोर तक। अगर आपको फोर सेंटीमीटर लेना है तो आप यहाँ से यहाँ तक लाइन को ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ से मैंने ले ली फोर सेंटीमीटर लाइन सेगमेंट, जिसको नाम आपको बोला है देने को ए एंड बी। देन आपको बोला गया कि आपने क्या करना है, इनके बीच में एक पॉइंट ले लेना है, सी पॉइंट ले लेना है आपने। तो मैंने क्या किया, इसके बीच का देखो वन और फोर के बीच में अगर इसका हाफ करेंगे तो हाफ कितना हो जाएगा हमारे पास टू। तो मैं इसके सेंटर में ले लिया एक पॉइंट सी ले लिया, ठीक है ना। ये पूरा हमारे पास कितना लिया मैंने यहाँ पर फोर सेंटीमीटर लिया हमने, और यहाँ पर ये कितना सेंटीमीटर लिया हमने यहाँ पर टू सेंटीमीटर है ना। यहाँ से यहाँ पे इसका डिस्टेंस टू सेंटीमीटर है और यहाँ से यहाँ पर तक भी इसका डिस्टेंस हमने कितना लिया टू सेंटीमीटर। इतना आपको ड्रॉ करने को बोला गया था। अब आपको क्या बोला गया यहाँ पर, आपने बताना है ए बी, बी सी और ए सी को मेजर करके। तुमने मेजर कर लिया है तो हम लिख लेते हैं। सबसे पहले आपको बोला कि ए बी यहाँ पर कितना है, तो यहाँ पर ए बी कितना लिया था हमने फोर सेंटीमीटर। देन आपको बोला कि बी सी को मेजर करो तो बी सी टू सेंटीमीटर है, और देन आपको बोला गया है कि ए सी को भी मेजर करो। अब आपको बोला गया है कि आपने क्या करना है, ए सी प्लस सी बी देखना है ए बी के इक्वल है कि नहीं है। तो हमारे पास ए सी, आप इसको बी सी भी लिख सकते हैं और सी बी भी लिख सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में सी बी दिया है तो आप इसको सी बी ही लिखो। तो आपको बोला गया कि ए सी और सी बी को आपने प्लस करना है, तो ए सी और सी बी को प्लस करके किसके इक्वल आना चाहिए, ए बी के। सो ए सी प्लस सी बी, तो ए सी की वैल्यू टू है, सी बी की वैल्यू टू है और ए बी की वैल्यू कितनी थी फोर, तो फोर इक्वल टू फोर आ गया। तो मतलब हमारे पास क्या हो गया यहाँ पर, ये इसके इक्वल है। तो हम क्या लिखेंगे, therefore A C plus C B is equal to A B. तो ये आपके पास था क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें आपको क्या बोला गया था, लाइन को ड्रॉ, लाइन सेगमेंट को ड्रॉ करने के बाद एक पॉइंट बीच में लेना है उसके, देन आपको देखना है कि वो पॉइंट इन दोनों को प्लस करके इसके इक्वल आता है कि नहीं। वो दिखती बात है कि वो आ रहा है। तो ये हमारे पास थर्ड क्वेश्चन हुआ। सो आज के लिए हम इतने क्वेश्चन करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Till then thank you.